इन शाम आप सभी का स्वागत करता हूँ काफी दिनों के बाद आज हम सब योट्यूब के थुरू मिल रहे हैं और ना उमीद करता हूँ कि आप सभी का जो पेपर है RS 2023 का प्रिलिम्स का वो काफी अच्छा गया होगा जल्दी ही कट ओफ को लेकर भी मैं आप सभी के लिए एक वीडियो लऊँगा उसे पहले अब चुकी आप जानते हैं कि कल ही RPSC ने अपना पेपर और उसके साथ साथ आंसर की भी दे दी है और अब्जेक्शन्स भी मांग लिए है कट ओफ को लेकर आप चिंतित होंगे लेकिन अभी के लिए आप सब चीजों को भूल करके आगामी जो रणनीती होने वाली है उस पर हम थोड़ा सा चर्जा कर लेते हैं जो RPSC है वो निश्चित रूप से आने वाले 15 दिनों के भीतर अपना रेजल्ट दे देनी वाली है जिसे साथ से उसने आंसर की जारी की है और इसके अलावा आपका जो दिसंबर महा का एंड है या फिर जन्रवरी महा की शुरुवात में आपको मुख्य परिक्षा के लिए अपियर होना पड़ सकता है तो उसी के अनुरूप आप अपनी तयारी को शुरू कर दे इस कक्षा में मैं आपको ये बताने जा रहा हूं कि RS Junction Platform पर जो Current Affairs की PDF हम मासिक रूप से उपलब्द कराते हैं जिसमें लगबग 15 से 20 जो है pieces होते हैं मुश्किल से 25 pieces हम एक महीने में देते हैं जिसमें आपको राजस्थान, National और International Current मिलती है उसमें से जो questions सीधे पूछे गए हैं उनका मैं एक बार आपको विवरण यहां पर देना चाता हूँ ताकि आपको ये पता लग सके कि हमें जिस सोर्च से हम तयारी कर रहे हैं वो कितना आपके लिए उपयोगी है, कितना बहतर है तो यहां पर आप देख सकते हैं March 2023 की PDF में से जो question है पहले उनका मैं बात करूँगा पहला question जो कि आप यहां पर देख पा रहे होंगे राजस्थान के वन परियावरण और जलवायू परिवतन विभाग ने जो वेटलेंड की अदिसूचना जारी किये थी, उससे जुड़ा प्रशन है चमबालिस इसका आंसर है और देखिए मैंने जो प्रशन बनाया था उसमें भी मैंने इस चीज़ को मेंशन किया स्ट्रेट चमबालिस वेटलेंड की ड्राफ्ट अदी सोचना जारी और हाइलाइटेड किया गया इन चीजों को उनको बहुत बड़ा करने काम कोशिश ही नहीं करते हैं अगला क्यूशन था अप्रेल 2023 में राज्य सरकार द्वारा राजस्थान सूचनायोग की पीठ की स्थापना की शहर में की जानी थी तो जोदपूर इसका उत्तर था और यह देखी हमने लिखा था इसको कि प्रभावी क्रियानवेन के लिए जोदपूर में सूचनायोग की बैंच इस्थापित की जाएगी और फिर हमने इसमें राजस्तान राज सूचनायोग की डिटेल्स भी हमने यहाँ पर नीचे इसमें दी थी इसके बाद मैं अगला प्रशन जो वैश्विक खुशाली सूचकांग 2023 वाला था 126 जिसका उत्तर है यह भी मैंने बिल्कुल क्लियर दिया था कि लगातार चटे वर्ष दुनिया का सबसे खुशाल देश स्वीडन था इसका पीछे वाला पेज का हिस्सा रह गया है वर्ड हपिनेस रिपोर्ट में 137 देशों में भारत 126 वे इस्थान पर था पडोसी देशों की भी हमने जानकरी दी थी और जो 6 प्रमुक कारक इसमें होते हैं वो भी हमने दिये थे फिर आपका अगला क्यूशन रोगों से जुड़ा हुआ था जीवान भी रोग कौन सा नहीं है तो मैंने इसी महीने की PDF में डेंगू रोग की जो पहली DNA वैक्सीन बनी थी उस पर जानकरी दी थी और इसमें मैंने क्लियरली आपको बताया था कि डेंगू वाइरस जो है उसके माध्यम से ये बिमारी होती है तो आपका उत्तर फोर डेंगू इसमें होने वाला था चार प्रशन आपके मार्च की PDF में से आए लगबग 120 से लेकर के 150 टॉपिक हम कवर करते हूं उनमें से चार प्रशन आ रहे हैं निश्चत रूप से आपका ये काफी अच्छा स्कोर में इसको मानता हूं अप्रेल की बात करें तो जो मिलेट्स या स्री अन्या मोटे अनाद जो होते हैं उनसे जड़ा प्रशन आया था और इसमें मैंने आपको देखिए बिलकुल जो जो लिए सावा, कांगनी, कोदो, और कुटकि तो आंसर अमारा फोर था जो आर कोदो, कांगनी और रागी तो हम सब जानते हैं जोはर बाजरा रागी ये तीन तो में है इसके लावा और भी सावा, कांगनी कोदो पादिक, ये सारे और भी जो होते हैं तो अगर आपने इसको पड़ा होता, निश्ची तूप से आप इस प्रिश्ण को सही करते हैं। इसके बाद में अगला प्रिश्ण आपका कोई भूका ना सोये, किस योजना का नारा है, इस तरह से ये प्रिश्ण आया था, हाला कि इस प्रश्ण के साथ में एक समश्या ये हो गई कि इसका जो उत्तर RPSC ने माना है वहाँ पर थोड़ी सी गड़बड ये कर दी है कि जो है उसने इसे अनपूर्णा फूड पेकेट मान लिये तो हो सकता ये प्रश्ण डिलीट होगा लेकिन देखिए मैंने इंद्रा रसो ये उजना में बिल्कुल क्लियरली बताया था कि कोई भूका न सोय इस उद्देश्य को पूरा करने के लिए ये उजना शुरू की गई थी फिर ग्रामिन जो चेत्र है वहाँ पर इसकी शुरुवा तो ये उस पर मैंने इसमें बात की थी चलिए इसके बाद अगला प्रश्ण आपका साइन्स से रिलेटेड था श्री हरी कोटा से जो टेलियोस 2 और लिमिनाइट 4 को लांच किया गया था तो इसके बार में 55 टेलियोस 2 तो अगर आपने केवल देख भी लिया होता तो भी आराम से इस प्रिश्ण को आप करने में सक्षम हो सकते थे चलिए अगर बात करें SSLVD2 की तो फरवरी में ये लांच हुआ था और इसके द्वारा जो है हमारा भारत का जो है एक Earth Observation Satellite लांच किया गया था E आप GSL भी तो आपकी जितने भी जियो संक्रोनाइस सेटलाइट होते हैं खास करके GSAT वाले उनको लॉंच किया जाता है थ्रीडी प्रिंटेड डागर का प्रिशन मैंने बिल्कुल क्लियरली बताया था आपको कि बैंगलूरू में देखिए हाईलाइटेड चीजों पर आप ध्यान दीजिए भारत का पहला डागर बैंगलूरू में थ्रीडी प्रिंटिंग तक्निक IIT मदरास लार्सन एं टब् पांचवे इस्थान प्राप्त किया अब देखो यह क्योशन ऐसा था कि पांचवे इस्थान को कोई भी आदनी रखता है लेकिन मैंने आपको बताया था कि ISSF वर्ड कप कहां हुआ है तो अजरबेजान के बाकु में और किसका है निशानेबाजो का सीधी बात है कि वह पीडियेफ में इसमें पूछा गया था कि 16,674 किलोमेटर जो वनस्पति आऊ रण हो कितना है यह देखिए मैंने बिल्कुल क्लियरली इसको दे रखा है कि यह चार दश्मलो सत्यासी प्रतिशतर वना रण चलिया इसके बाद नेक्स्ट हम देखें तो जुलाई 2023 में जो सी किया हुआ है नेक्स क्यूशन अगर हम देखें तो राजस्थान भाषा के साहित्यकादमी युवा पुरुषकार की बात की थी देखें बिल्कुल स्ट्रेट हमने इसको हाइलाइट भी किया था कि राजस्थानी में देविलाल माया की अंतसरो ओल्मो इसको जो है साहित्यक राजस्थान विधान सबाने जो विधेक पारित किया था तो पूरे विधेकों की श्रंखला आप तेरा विधेक थे सारे के सारे मैंने इसमें मैंशन किये थे और मैंने इसमें मैंशन भी किया था कि प्रशु विज्ञान विजिदले जोबनेर के नाम से ही विधेक था तो जोबनेर में दूसरा भी था और वीकानेर में पहला पहले से स्थापित है, यह हमने clear इसमें किया था, फिर इसके बाद में wetland के अदिसूचिना का ही प्रशन मैंने दूसरी बुक में भी आपके जून में किया था, जब इसके स्विक्रती अदिसूचित हो गई थी तब का यह प्रशन आप देख सकते हैं, मैंने पूरी लिस्ट भी दी थी, सबसे ज़्यादा कहां पर है, कौन-कौन से जिले में कितने हैं, वो सारा आपने इसमें बात की थी, नेक्स्ट आपके आर्टिविशिल इंटेलिजेंस का जो प्रशन था, ग्लोबल सम्मिट का, तो उस पर मैंने स्मार्ट प्रोबोट प्रेस कॉन्फरेंस के नाम से इसको सम्मिलित किया था, और यह स्विट्जर लेंड के जेनेवा में हुई थी, तो आंसर भी आपका, इसम प्रिश्ट में से बहुत क्योंशन आये, जैसे कि राष्टि बाग संग्रेक्षन प्रादिकर ने जो धोलपुर करोली को दिया, बिल्कुल हमने इसको इसी हेडिंग के साथ में सम्मिलित किया था, राष्टि संसदी संग का भारत छेतर का नवा सम्मिलन, इस पर भी मैंने आपको बताया था कि नवा सम्मिलन उदैपुर में आये जितुआ है, बिल्कुल क्लियरली हमने इसके थीम और बागी सब चीजों पर बात की है, फिसु वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स, मैंने गेम्स को पूरे कवर किया था, और यहाँ पर आप देख सकते हैं, फिसु म आप आसानी से से कर सकते हैं, नेक्स प्रिशन आपका आया था, भारत के खुले संग्रा हाल है, शहीदी पार्क का अनावरन कहां किया है, तो दिल्ली में दिल्ली गेट के पास शहीदी पार्क को यहाँ पर विकसित किया था, इस पर मैंने चर्चा की, फिर आपका उधगम पोर्टल का प्रिशन हाल ही में, किस संस्था ने उधगम पोर्टल लांच किया, तो देखे, RBI ने लांच किया उधगम पोर्टल, केवल हेडिंग से आपको पता चल रहा है कि कहां पर आपका प्रिशन पूछा जा रहा है, तो कुल मिला करके यह 23 प्रिशन यहां पर करवाया था, तो उमीद करता हूँ, यह चीज आपको मदद की होगी, डेफिनेटली आपके कमेंट्स यह चीज बताएंगे, अब चुकि हमारे पास समय बहुत कम है, तो आगे हमको मुख्य परिक्षा की तैयारी शुरू करनी है, हमारी पेपर वन की टेस्स तरीज तैयार ह और अवेलेबल है आपको हमारे पोर्टल पर ठीक है, और पेपर टू की जल्दी हम तयार करने वाले हैं, पेपर वन के जो कुछ टॉपिक्स हैं, उनका स्टुडी माटेरियल पीडिया फॉर्मेट में भी आप राप्त कर सकते हैं, पेपर थी के भी कुछ टॉपिक्स हमने अवेलेबल करा रखें, और जल्दी ही बाकिस सब चीजों का हम इसमें कवर करने वाले हैं, तो आप अभी हमारा टेलिग्राम चैनल जरूर जोइन कर लें, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुए, आप नीचे देखिए, डिस्क्रिप्शन में जाकर के, वहां से पर आपको regularly content मिलने वाला है, free of cost भी मिलेगा, और उसके साथ-साथ और भी content जो है आपको यहां पर मिलने वाला है। उसमें के साथ वीडियो को like करें, share करें और बने रहे हैं वारे साथ, वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद